आज हम उस विशाय पर बात करने की कोशिश करते हैं जो पिछली कुछ समय से चर्चावे हैं योगी आधित्यनात उत्त्रप्रदेश के मुख्यमंत्री हैं और भारती जनता पार्डे का एक संभावना श्रील चेहरा लिए वो राज उत्त्रप्रदेश में कर रहे हैं बर उनकी आवाज की गूझ पूरे देश में बयानों की शक्र में सुनाई देती है 26 अगस्त 2024 वो तारीक थी जब उन्होंने एक बयान दिया बांगला देश में हो रहे हिंसक हमले जो हिंदू परिवारों पर थे उसका संदर्व देते हुए योगी आदितन आपने कहा बटोगे तो कटोगे आशे ये था अगर हिंदू समाज परस पर बटेगा तो फिर उसका बविश खत्रे में रहेगा इस बात को समय के साथ और विस्तार भरते जन्ता पाड़ी के तमाम नेताओं ने दिया जिसमें स्वेम देश के प्रधान मंतिर नरिंदर मोदी भी शामिल रहे हर्याणा चुनाफ के दोरा यह नारा काफी चर्चाओं में आ गया अलग-अलग सभाओं के इस तर पर इस बात को प्रस्तूत किया गया और हर्याणा विदान सवाज चुनाफ में भारती जन्ता पार्टी ने जो अप्रतिय शिद्जीत हासिल की उसके तमाम कारणों के बीचे में इस कारण को भी एक बड़ा कारण समझा गया और हर्याणा का चुनाफ का परिणाम आई हुए तो और सब भी थिया पर फिर भी हम यह बात क्यों कर रहे हैं चर्चा के इसलिए कर रहे हैं कि भारती जन्ता पार्टी जिस संगठन से उड़ जा पाता है वैचारिक पक्ष जिस संग्ठन से जोड़ा हुआ रहता है वो है राष्ट्रिय स्वेम सेवक संग की वार्षिक बैठक अभी मुथ्रा में हुई 26 अक्टूबर 2024 को उस बैठक में संग के सरकारवा दक्तात्रे होस्वेवलेजी ने इस बटोगे की बात को और आगे बढ़ाया और इस बात पर अपनी सहमती संग्ठन के स्थर पर जताई कि हिंदू समाज अगर परस पर अगड़े पिछड़े जात पांत में बिढ़ेगा तो बड़ा नुकसार करनेगा हमें एक साथ रहने की जूरते ये बात दटततरے होस बोलेजी ने पर इसकी प्रष्ट भूमी क्या है इसकी प्रष्ट भूमी यह है कि अगर हम राईनेती गुरूप से राईनेती गुरूप से आजादी से पहले ही पूट डालो राजकरों की दीती को अंग्रेजियों के दौरा अपनी हुकूमत को इस तहर्त प्रदान करने के लिए अपनाए गया था ये हमने इत्यास की किताबों में पड़ा उसके तहर्त एक भेद पैदा किया गया हिंदू-मुसल्मान के बीचे में और आजाजी के बाद ये बताने की शिष्टा की कि हिंदू-मुसल्मानों को मिलकर रहना चाहिए और तभी देश आगे बढ़ सकता है कॉंग्रेज के संदर में इस बात के आरोप रहे कि उसने वक्त के साथ में मुस्लिम तुष्टी करने की नीती को अपनाया और एक वोट बैंक की शकल में उस मुसलिम समाज को साथ जोड़े रखने की कोशिश की और इस कोशिश के तहते बहुत संख्यों के हितों के उपेक्षा भी की कॉंग्रेज ने इस नीती के तहती लंबे समय तक राज किया पर इस नीती में सेंद तब लगी जब लालु यादाव और उबलाएमसी की यादव जैसे छेत्रे नेताओं ने एक अलग समीकरण बनाया जिसे मुसलिम यादव समीकरण और इस समीकरण के अस्तित्व में आने के साथ ही कॉंग्रेस की योजना जो लंबे समय से चली आ रही थी दोस्त हो गई कॉंग्रेस इन राज्यों में बिहार उत्तर प्रदेश में प्रावव की स्तिती में पहुंझी और ये नया समीकरण हावी हो गया पहले जनसेंग और भारती जनता पार्टी के माद्यम से हिंदू समाज को संगठित करने की कोशिश आखिरकार परवान चड़ी और 2014 में नरिंद मोदी के चमतकारिक नेत्रत में भारती जनता पार्टी ने चमतकारिक सफलता भी हासली है अब उस सफलता को खंडित करने के लिए राहुल गांदी और कॉंग्रेस पार्टी नया हत्यार लेकर मैदान में है अगर हिंदू समाज को संगडित करने का काम भारती जनता पार्टी ने किया है तो संग और भाजबा के कई नीती निर्दार कैसा मानते हैं कि अब उसको द्वस्त करने की कोशिश में राहुल गांदी ने नया हत्यार निकाला है जात्याद जनता जनता संग का विचारवान आक्रमक चेहरा है मूलता वह विशिंदू परिष्ट के साथ संबध है राश्णी प्रवक्ता है वेपके पर संग के स्वेम से वक है हमारे जात में दूसरा जो चेहरा है इसी विचारधारा से उत्पूरत वो नाम है डॉक्टर चिंता मणी मालवी जी का बारदे जनता पारड़ी के प्रदिश पाध्यक्ष है मद्ध प्रदिश में पूर संसद है वरतमान में विज़ा है के वो हमारे साथ है और ऐसे मोड़चों पर और ऐसे मोकों पर मजबूती से टिके रहने के लिए कॉंग्रेस अतिकुर रह्मान साब है आप सभी का स्वागत है चर्चा के शुरुआत हम चिंता में मालवी जीज़े करेंगे लेकिन उससे पहले कुछ बयानों पर दृष्ट्री डालेंगे जो इस कर्किम की बुनियाद है समाज की एक रही का हम जाती भाद्शा अंत के लिए अगर प्रवेश्चा करेंगे तो तो यह थे दत्तात्र होस बोलेजिए जोनों का कि अगर हम जातिपाद की चक्कर पढ़ेंगे तो नुक्सान करेंगे तो कुल मिलागी चिंता किसे बात को लेकर है चिंता बड़ी जी आपनी पार्टी की सक्ता बचाए रखने के लिए यह आवान है या देश को बचाए रखने के लिए सवाल गंबीर है थोड़ा बताएंगे चिंता बड़ी जी पार्टी का सवाल नहीं पस्तूता है यह संदर्व एतिहासी है और मुझे लगता है कि एक सेखडों सालों की प्लाइट को पीड़ा को और वास्त्युक्ता को यवल चार शब्दों में योगी जी ने अभीवक्त किया और चूकि वह बहुत मोजू है बहुत समीचीन है उसक गया किने सेखडों उधारन या कहें कि हजारों उधारन उपलक्द हैं कि जहाँ-जहाँ हिंदु समाज बटा को हिस्सा देश से कट गया कि और जहां हिंदु समाज कमजोर हुआ वहा तसद्दूत बड़ा आतंगवाद बा अराजयक्ता बड़ि धिंसा बड़ि तो हिंदू मुस्लिम एकताका कि घ्कारणटी रंश है मैं इसको बड़े चौर लगा करके कहता हूं तॉय हिंदू से बड़ी आबादी में तो जैसे मुस्लिम समाज थोड़ी सी पड़ी आबादी में 20 प्रतिसत 19 प्रतिसत 15 के आसपस आता है तो दंगे शुरू हो जाते हैं तो अगर हिंदू समाज अगर ताकत वर रहे तो दंगे नहीं होगे यह इस बात की ग्यारंटी है कि हिंदू बटा तो समाज को एक होगा तो यह देश बटेगा नहीं और यह बहुत उन्होंने वरसों जो अनुभूत की जाने वाली तत्तुधा उसकी व्याक्या अधर्णी योगी जिन पर चिंदावणी जी मैं समझ नहीं पा रहा हूं वह दस साल से भारती जंता पार्ड़ी का राज है नर्य मोदी जी जा सचामत कारिक नेतरत्व हैं यह हिंदू समाज में बटवारी के आशका कहां से पैदा हो गई है आपका राज होते हुए हिंदू समाज बटने जा रहा है ऐसा आपके अंदर भाव कैसे आ गया ऐसी चिंताई कैसे आपको परिशान कर रही है थोड़ा आप देखिए कॉंग्रेस को जातिकत जंगरना की बात करें जातिकत जंगरना की तो उससे मालूम है कि मुस्लिम समाज में भी जाती हैं लेकिन मुसल्मानों की जातिकत जंगरना की बात उन्होंने नहीं की हिंदू की जातिकत जंगरना की बात की तो यह कोशित है कि लेकिन जैसे हिंदू एकता की बात आती है तो कॉंग्रेस चोंक जाती है कॉंग्रेस जो है वो दुवेलित हो जाती है परेशान हो जाती है उसे हिंदू एकता नहीं चाहिए हिंदू समाज बटावा चाहिए और मुसलिम समाज संगधित चाहिए ये कॉंग्रेस की हमेशा शक्ता हुई कि यह जो आज बाटने की आप देखें कि यह विंदू समाज को बाटने ही तो हुआ कि आपके वल यादों हैं इसलिए समाजवादी पार्टी के साथ रहे हैं और मुसल्मान हैं तो उसे तो रहने हैं अच्छी पूरी मांगे बानी जाती है और बटों के कटों के इसलिए भी है कि उत्तर प्रदेश में जब समाजवादी पार्टी का राज्य था तो हम देखते हैं कि यादव और मुसलिम दोनों समाजवादी पार्टी के वोटरस हैं लेकिन यदि जगड़ा होता था यादव और मुसलिम में तो फिर यादव की नहीं सुनी जाते थी मुसल्मान की सुनी जाते थी तो जैसे यादव हिए अगर हिंदू समाज से कटा तो उसके बाद उसकी नहीं सुनी गई तो चिंता मने जी की कई चिंताएं हैं और चिंताओं के संदर्ण में लेकि सवाल इस बात का है कि ये देश तो 140 करूर की आबादी का है तो देश को मजबूत रखने के लिए तो किसी को भी परसपर नहीं बटना चाहिए जब आप ये कह रहे हैं कि बटोगे तो कटोगे तो चिंताबड़ी आपको नहीं लगता है कि अगर हम ऐसे हिंदु मुसल्मान में बटे तो दुनिया की बाकी देश हमें काट कर चले जाएंगे जैसे अतीते में हुआ है उस तरह आपका ध्यान नहीं जाता है या केवल अपनी कुर्सी तक ही ध्यान रहे जाता है देव मजे की बात बहुत अच्छा प्रशन करा डख साव अपने धन्यवाद मजे की बात यह है कि बहुत दुरभाग से हमारा तेश का और मैं तो कहता हूँ सारी जगे का मुस्लिम समाच वो बाकी चीजों पर नहीं ध्यान देता उससे केवल इसलामी हितों का ध्यान है उससे केवल अपने हितों की बात है कि कौन हमारी उच्छी तनुची सारी मांगों को मानेगा अगर आप बंगला देशियों के खिलाप बात करोगे मुसलिम वर्ग आपके खिलाप हो जाएगा वो तो अल्रड़ी खटा है वो बटने का सवाल नहीं है वो और जहां तक मुसल्मानों के बटने की बात है तो मुसल्मान इस द्रश्टी से तो वैसे ही बटा है आप देखे कि वो बुर्गे की मांग करते हैं वो जो इसकुल में जाते हैं तो हमको नकाब लगाने की होते हैं उनको उर्दू स्कुल चाहिए उनको मदर से चाहिए वो दूसरे इसकुल मैं नहीं बढ़ना चाहते हैं उनको मदर से चाहिए तो सारा अज़ाऊ का सामान ज़ती एक जगे मिलता है तो वो मुसल्मान हों के तू काम के मिलता है तो उसमान में मिलता है डॉक्टर जिन्दा बढ़ी मालवी की अपनी दृष्टी अपनी सोच है मैं विनोस बंसल जी के पास आऊँगा लिगा उससे पहले जैपरकाश जी से कुछ बात करना चाता हूँ जैपरकाश जी से जानना चाता हूँ कि जैपरकाश जी पहले या आरोप अंगरेजों के संदर में रहे कि उन्होंने फूट डालो राजकरों की नीती को अपनाया और उसके तैद इस देश पर अपनी हकूमत बनाया रखी अब आरोप कॉंगरेस पार्टी और इसके शीर शनेता राहूल गांदी के संदर में है कि वह हिंदू समाज में भेद पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं ज्याती आधारी जिनकरणा के माद्नम से विवाजन पैदा करने चारे हैं दलित पिछडे आधिवासियों के संदर में उन्हें अलग वजूत के तरवर प्रस्तुत करना चाते हैं और कोशिश कर रहे हैं कि भारतिय जनता पार्टी के पीछे जिस प्रकारते ये सब लोग एक जुट हो गए हैं इसमें सेंद मारी की जाए है कि आप इससे एक्तिवाग रखते हैं नारोपों से देखिए पहली बात तो यह है कि जो भारतिय जनता पार्टी पूरे आध दस साल ग्यार्मा साल सुरू हो गया सत्ता में भारत के प्रधान मंत्री भी हिंदू हैं पीजेपी से हैं तो ऐसी नोबत कभी आई है कि मैं इन साथियों से बूचना चाहता हूँ भारतिय जनता पार्टी ने इस देश का सत्या नास कर दिया और कॉंगर्स पार्टी ने क्या इन से सर्टिवेड लेने की जूरूरत है कि हम हिंदू हैं यह जो भाई बोल रहे थे इन से तो ज्यादा मजबूत ज्यादा पुईत्र ज्यादा सुद्हिंदू हम हैं इन लोगों ने तो धर्म को राजनती के लिए हमेशा इस्तेमाल किया है और हम लोगों ने धर्म को राजनती के इस लिए इस्तेमालने करते हम धर्म को धर्म में एक आस्था है अपना जीवन बसर करने के लिए धर्म को करते हैं और भारत वरस की तो कुई सोती ही मैं जिसमें जिसका बहुमत उतना उसको हग मिले या खौग इसी बुरी बात है अगर जात में जात मजब में मजब बाटने का काम किया है तो भारतिय जनता पार्टी राराइसस के लोगों ने किया है मैं इसकी घोर निंदा करता हूँ तो उत्तर परदेश के मुख मंत्री जी ने और फिर उसके उपर मोर लगाने का काम किया जात आतराजी ने और भारतिय जनता पार्टी के नेताओं ने राराइसस के नेताओं ने और राहूल जी की बात करते हैं राहूल जी के प्रिवार ने इस देश की एकता और कंड़ता के लिए अपने प्रिवार के दो-दो नेताओं को श्यादत दिये है इस देश के एकता के लिए अपने प्राण दिये हैं भारतिय जन्ता पार्टी का कोई एक ऐसा नेता है यारस्यस का कोई एक ऐसा नेता है जिसने जन्ग अजाद्वी से लेकर के आज तक इस देश की एकता और खंड़ता के लिए तभी एक अपने कहीं लड़ाई लड़ी हो जब देश जल रहा था भारतिये जन्ता पार्टी के लोग उस वक्त में जंग अजाद्वी के लड़ाई से पहले बटवारे के समय उस वक्त में केवर एक बात करते थे धर्म की जाद की आज बात करते हैं बंगलादेश की बात ले करके तभी कोई तभी कोई अब मैं पूज़ना चाहता हूं कि बाहर के प्रधान मंतरी नवाज सरीप की माता के पाउं चुने क्यों गए थे अगर इसी नफरति उन्हों मुस्लमान होती आपने कितनी संदर बात करते हैं जिन्नों ने अपने परिवार के दो-दो लोगों को इस देश की एक्ता के लिए खो दिया पर यह जो गांधी नहरू परिवार है ना यह अतीत में जाती आधारे जन्गर्णा की खिलाफत किया है पंडित नहरू इसके कभी पक्षदर नहीं रहे इंदरा गांधी कभी पक्षदर नहीं रही और राजी गांधी ने भी कभी समर कर रहे हैं जो 55 साल कॉंग्रेस के शासन काल के दौरन कभी एजेंडे में नहीं रही तो आपकी नाराज़गी किस से ज़्यादा है मैं बाजबा से या राहुल गांदी से नहीं बाजबा से मैं यह कहना चाहता हूं कि भार्ट के जनता पार्टी ने जात के नाम से सबसे ज़् लेकिन इनको तकलीफ जब होती है ठीक है कि पहले कॉंग्रेस पार्टी जाती की बात नहीं करती थी वो तो जाती जंगना है आज जगड़ा आरक्सन का पूरे देश में आग लगवादी है बीजेपी ने जब से भार्टी जिल्टा पार्टी आई है जातियों को तोड़ द है इनने बिल्कुल मैं कहता हूं कि आज आउस सकता है राओ जी के बात बड़ी अथी है यह रिजर्वेशन का मामला ही खत्म हो जाएगा जिसका जितना जिश्जात्ती का जनसंख्या है उसके साथ से उसको बेटेश जो जो से ओस्टी का हो जो से बीसी का हो आज आपनी मान मानते हो कि योगी आदितनात ने बात तो बड़े ज्यान की कही थी बटोगे तो कटोगे अब हर्याना अपने आप में उधारण हो गया अगर कॉंग्रिस पार्टी आपस में ना बठी होती तो अभी जैप्रकाशी विजायक के पिता ना होते मंतरी के पिता होते क्या मानते ना सने नहीं हमारा तो खेल है धन का धन बल और मसीन बल की वज़े से इन्होंने सकता लिए इनके पास पापुलर्टी नहीं है अर्याना की किसान आज लो रहा है आज दस तिर सरकार बनने हुए लाठी चार्ज ये किसानों के माचे पोड़ दी है आज दिये पी खात नहीं का नहीं बुकता है मजदूर को मजदूर ही नहीं मिलती ते रोज़दा deutschen साथ के साथ दोका किया बाई पिछड़ावर के प्रकोष्ट के राश्टी अड़क्ष है वो मामन खान के बयान को बड़ा जिम्मेदार मांते हैं अहिरवाल वैल्ट मैं हार के लिए वो मामन खान ने बोला था जिन लोगों ने मेवात के बच्चों के साथ अन्याय किया है कॉंग्रिस की सरकार बनते उन्हें मेवात छोड़ना पड़ेगा अजय यदो कह रहा है मामन खान खुद तो लाग वोट से जीत किया पर हम सब का निप्टारा कर गिया क्या कहते हैं पता उन्होंने क्या कहा हम सब तुनाव में भीजी थे उनका वैक्टिक्ट को बात हो सकते तो उनका ही होगी लेकिन मैं यह बात कह सकता हूं कि बात यह जंता पार्टी ने याद होगा मेवात के मामले को लेकर के कि इस तरीके से इनने जुटे उस तरफ भी बीजेपी के लोग संग के लोग इस तरफ भी बीजेपी संग के लोग नू में लड़वाने का काम नहीं किया था अर्याना में जात इसकी जितनी जनसंक्या है उसको उतना ही उसका हग मिल जाना जाए ये जैप्रकाशी की दलिल है लिके मेरे साथ में विनोध बंसल जी जुड़ गए हैं राजनितिक बयानों के अपने माइने हैं पर जो देश का ही नहीं दुनिया का सबसे बड़ा गैर राजनितिक संग्ठन माने जाता है वो अगर ये बात कह रहा है तो उसको विस्तार से समझने के जुरूत है पर बंसली हम बात समझ नहीं पा रहे हैं तो यह बताता है जो भी इस देश में हंद। जाके जब संख्या बता जाती है कि 109 करूड हिंदू है 20 करूड मुसलमान है ये बटोगे तो पता तो चले, चिंता मणी जी की बात तो सीधे इस पर्ट स्वर पर समझ मारती है, एक सो नो करोड एक तरफ, बीस करोड एक तरफ, बंजल जी बताएं, उनकी सोच कहा जाती है? आपके सभी जो पैनलेस्ट हैं, वो भी घर्म मारक पर चलते हुए, रास्टी कारे के लिए एमकरा सरवादिक जीवन लगाएं, ऐसी मेरी शुब गामना है और दूसरा ये देखे, मैं सुन रहा था भी चिंतरमणी जी की चिंता थी, और साथ मैं सांसद मौदा जो जैपरकाजी है, वो भी बहुत बड़ी-बड़ी बातें कर रहे थे, कि कॉंगरेशनल ब्लदान दिया, कॉंगरेशनल ये किया, हमारे लोग ऐसे, राउल गंदी ऐ कोशिट्या कर रहे है ना जी, वो तो रात और रात काघ़जमत दर्श करा दी भई, क्या वो किसान नहीं है क्या, प्यकिया,। उपजाओ नहीं है क्या उनको जिहादी भूमी की क्यों कर रहा है उपजाओ भूमी को सम्षान बनाने का जो सडियन्त रहा है वो कौन कर रहा है अब मुझे बताईए कि देश को आज बड़ी अजीब बात लगी एवांसु जी कि एक तरफ तो यह कि कह रहा है कि देश को जात पर पिछले 70 वर्सों में जो जिसका साथ संसरबादिक रहा उसी ने तो यह जन संग अपने जो जिहादी जहर बोया मैं कहना चाहता हूं सब्सक्राइब पर कि आखिरकार जन जाती है आदार पर यह जो अपने जाती है आदार पर हिंदू समाज को बाटने काटने चाटने क कशन की अवी कौन नहीं जानता आज किती में जब जैपिसी पर जैपीसी में चर्चा होती है तो आखिरकार आप पर भी तो सयोगी है ना जो कि जैपीसी की चेर्मेन की स्कने पूतार ब़ुए जाता है आपके मुँमेंसे एक सब्सक्राइब निनिकलता कि पर मैं जाता हू तो भारत के बाहर एक पाकिस्तान वारत के अंदर एक पाकिस्तान अब तीसरी बात यह कि जो नू की बात की बात करी तो मैं कहना चाहता हूं कि क्या जैप्रकाजी की बूढ़े क्या कि यह जो मेवात है बग्ष्ण की किड़ा अस्तर नहीं जाई है यह तो पुनेतरा है वह पर हिंदू को ना चाहिए था वो कहां गया भई कौन खागया यह इनके सासिनकाल में हुआ और किसके कारण हुआ जमात का संक्रमन और कॉंग्रेस का उसको अधिक्रमन और उनका पालनहार कॉंग्रेस तो साथ हुआ उस घठना के ऊपर सामुई नरसंगार करने की जो योजा थी उस पर कॉंग्रेस का कोई एक नेता बोला क्या मुझे ताज़व है कि आज कॉंग्रेस के जो सांसत मौत है हैं वह अपने आपको हिंदू बताना पड़ रहा है उनको आप देखिए ये भी एक बात है एक नया परिपाटी चलिए पिछले दसवर समय है अगर कोई कॉंग्रेस का प्रवक्ता है कॉंग्रेस का नेता जब डिवेट में आता है जी तो अपना पर्चे देता है मैं भी हिंदू हूँ अच्छी बात है मैं अप्रिशेट करता हूँ कंग्रेस के लोगों का अंदर का जागा मैं अभी करता हूँ कि कम सकंग इस दिवाली के बाद में जैप्रकाटी मैं आपको बढ़ाई देता हूँ भगवान राम का राम मंतर बन गया है अब भगवान राम की जनर्वी भूट तो पाप से वो ठीक है कॉंग्रेस ने किसी से चुपा हूँ नहीं है मांसु जी लेकिन मैं कहना चाहता हूँ देखिए अब बात आ रही है कटोगे तो बटोगे यह सच्चा है यह जो काटने बातने चाटने का काम जो मोगलों से चैनले भार्दीवि वीट तो अपने हर फैसले के साथ यका पीछे रहती है मोधी जी मैं पिछडे वर्ग से आता हूँ मेरी जाती को गाली दी गई ये बयान आपने सुना कई मुख्यमंत्री बनाते हैं देखिए हमने पिछडे समाज के व्यक्ति को जो है मुख्यमंत्री बनाया है और चत्रिसगर में विश्णु देखो हमने आजिवासी को मुख्यमं संद्री बनाया है तो क्या आप नहीं मानते हैं कि संग जस जाति पांति के खिलाफ केवल एक हिंदू की पैचान के साथ देश को सवरूप गहरा चाता है भारती जंदा पार्टी भी उसमें बड़ी रुकावट है वो भी अपने राजनेतिक और राजनेतिक लाब को वैसे ह खुझने की कोशिश करती है जैसे यह भारती राष्टी कॉंगरेस के संदर में आपके आरोप रहते हैं यह इसने इतर है कुछ कहानी मैं भी किसी जाती का हूँ ना जी लेकिन जाती का आपके आवाज काफी कटकर कर आ रही है तो मैं दुबारा से कोशिश करता हूँ तता जैप्रकाई जी कोई हस्शेक पर जा रहे हैं एक बार उनका हस्शेप सुन लेता हूँ जी जैप्रकाई जी पूछना जाता हूँ इन्होंने मुझे कहा के सर्टिफिकेट लेना है रहे हिंदू का इस स्रिमान जी बोलजार से ये तो पूछने हो आप तो हिंदू बनते हो केवल सत्तार कुर्शियत जाने के लिए हम हैं जरमजात हिंदू है हिंदू है और हिंदू ने किसी की बीजेटी के लोगों के सर्टिफिकेक्स जरूरत नहीं है दूसरी इन्होंने बात की मेवाद की मेवाद को तोडने का मेवाद को जलाने का अर्याना को जलाने का दो बार सरियंतर आरेसस और बीजेपी के लोगों ने किया है अगर RSS और BGP के लोगों ने नाच किया होता आज RSS और BGP के लोग अभी भी अर्याना परदेश की जेल के सिक्चों के पीछे बंद पड़े हैं इन्होंने इस देश को तोड़ने का सलिय अंतर से अर बार बार बात करते हिंदू तब कि हिंदू तब कि तुम ठेकेदार हो जा हिंदू होगे अरे आप लोग तो पच्छमी सबस्टा के खुलाम रहे हो आपके नेताओं के लोगों ने तो अगरम उस बात पे चला गया मेरा सवल था कि क्या जाती पांती के आदार पर राजनीती करने की कुशी बारती जन्ता पार्टी नहीं करती तो क्या संग की नाराज की भाज़ पासे उतनी है कि देश अभी बचेगा जब पटएगा नहीं या कैवल गॉंआ के ने चंटा है ने बात कॉंआ कोंगरेस और गॉजेपी की नहीं है जी बात ही है कि जो भी हिंदू समास को बांतरने की कोसिव कर रहे है उनोट राज़ों में हिंदू वैसे ही अलक संग क्या है something को çalışे हूँ? जी और जहां जहां हिंडू के साथ मुसल्मान थोड़ावत है मनले जहां बीस परसंट तीस परसंट है वहां उनका रेजरविशन पहले से है माइनर्टी के नाम पर हो जाएगा तो हिंडू तो गया तो मैं यह कहना चाहता हूं कॉंग्रेस से अखितार अभी यह जो विभाज करता हूं क्या यह जाती कर दादार पर लोगों को अच्छा बुरा बहला कहने की हगदारी करता हूं क्या नहीं मैं करता हूं हिंदू समास का संकल्प है विश हिंदू परसंट की स्थापना 1963 पुईमान सुचिवारत कहना चाहता हूं नैंटीं स्थिन नाइन उर्पी में धर्म संक अंगा दूती और उसमें बाकाज पुझे संत जो है जगतुरू संकराचारी उसमेंच पर अपरना का हिंदावा सोधरास परवे ना हिंदू पर्टेतों अभी तो अभेत क्या ये समझिक समरस्टा का बड़ा उदार नहीं है क्या हम तो नहीं मानते हैं आप देखें विश्विंदु परिश्दने हैं अपने अर्चक पुरोल तयाम नहीं कम चकम 15000 से जादा ऐसे अर्चक पुरोल तैयार किये हैं जो के ऐसी जो तथाकते दलिज जाती हैं मेरा सवाल विश्विंदू परिश्यद और राष्ट्री समाज की स्थापना के लिए संकल्पित है हर छड़ इस बात को धोरा था है मेरा सवाल था भारती जंदा पार्डी की सियासत को लेकर जैसे कॉंग्रिस के संदर में आपका अक्षे परहता है कि वोडों की राजनीची के लिए बाटने का काम करते हैं क्या भारती जंदा पार्डी को लेकर भी आपकी उतनी नाराज़गी है क्योंकि भाजबाबी तो हमेशा यह एसास कराने की कोशिश करती है देखो हमने इस जाती के व्यक्ति को बनाया हमने इस जाती के व्यक्ति को बनाया, इस वर्क के व्यक्ति को बनाया, हमने इतने दलित, इतने पिछड़े, इतने आदी वासियों को टिक्रिट दी, और फिर जाको उसमें भी किस समाज को किसी दी, हमने इतने साहू, इतने कुर्मी, इतने कुर्मी, क्या इस बात पर नाराज पर देश एत्य बड़ा है सद्धा है इतना बड़ा नहीं है इस दो बात है मैं काना चाहता हूं जब्लबारा समाज करें रहते हैं लोगों को अब दियान रहते हैं कि करेकारणे में हो हर समाज के लोग हो हर जाती मतरपन समपर्दायें कर आद कर आद कर दो ==== आजाने और वह विष्फिर जाती चे बढ़ते और दिया गए थे और दूसरी जातीयों को पती ग्रना पहलाँ। लेकिन किसी दूसरे को डिमोर करिए उसको नीचा रिखाईए ये ठीक नहीं है ये समाज का हिस्सा नहीं हो सकता जब ही आप एक जो अपना मदपन संपर्दाय है जाती है उसका तो सम्मान करें और दूसरे का निरादर करें ये तो ठीक नहीं है ने ये ठीक नहीं है ये विनो इस पर आपकी ठिपड़ी चाहिए, क्या कहते हैं, और ऐसे हालात क्यों बन गए, कटोगे तक की नौबत आ गई है, धन्यवाद्वाद्व सब बटोगे, यूनिटी फॉर कॉल मैं ले रहा हूँ, पॉजिटिवले ले रहा हूँ, लेकिन जो उससे जुड़ोगा शब्द है, कटोगे, तो सवाल ये उठता है, कि आपको डर किससे है कटने का, चिंता मदी जी ने जो कुछ भी कहा, मुसल्मानों की तरफ विशारा किया, और आप भी समझ गे उस बात को, कि मुसल्मान आपको काटने आ रहे हैं, इसलिए आप बटो नहीं, और नहीं तो ये मुसल्मान की हकूमत है, और इसमें बीजेपी के चीफ इनिश्चर, हमारी इंदु भाईयों से कह रहे हो, कि अगर बटोगे, तो मुसल्मान आपको काट देंगे, तो पुलिस का क्या काम रहे गया, जुडिशिरी का क्या काम रहे गया, हमारी सीना का, हमारे जितने भी सेक्रिटी फोर कि मैं इसको पॉजिटिवली ले रहा हूँ, और मैं तो बिल्कुल भी डर हुआ नहीं हूँ, क्योंकि हमेशा से हमने अपने बुजूर्गों से ये यूनिटी की बात सुनी, आपने भी वो पुराना किस्ता सुना होगा, कि जब आप स्वर्ग सिधारने वाला था, तो बच कि अगर बटोगे, तो हम इन लिटरिसी से जूज नहीं पाएंगे, लड़ नहीं पाएंगे, इंडिस्टिलाइजेशन से हम ये रह जाएंगे, वंचित रह जाएंगे, तो अगर डेवलप्मेंट ओरिएंटेड ये कॉल होता, डॉक्टर साब, तो ये वेलकम होता, लेकिन ये कटोगे कहकर, चीफ मिनिश्टर ने अपने आपको एक्सपोस किया है, और बहुत इंपोर्टेंट एलिमेंट ये है, कि चिंतमनी जी पीजेपी के स्पोक्सपर्सन उसको इंडॉर्स कर रहे है, RSSS उसको इंडॉर्स कर रहा है, और अब मेरी बहुत बहुत विनंती है कि विनुख बंसर जी से आप पूछ लीजिए कि जिहादी कौन-कौन है इनकी नजर में, मैं अपिकुर्मान जिहादी, सारा मुसल्मान जिहादी, या एक कपका जिहादी, या सिर्फ कॉंग्रेस जिनको अपीज करता है, जिहादी है कौन, तो इसकी व्याक्या भी हो जाए तो बहुत, और सिर्फ जिहादी ही आपको काटने आ रहे हैं, और एक इंपोर्टेंट लास्ट पॉइंट यह है, जोक्टर साब मेरी तरफ से, कि मैं बिल्कुल भी डरवा नहीं हूँ इस्टेट्मेंट से, क्योंकि मैं यह अच्छी तरह से जानता हूँ, कि पुनुरा हिं एक तरह से. डलित समूदाए जो है न वो केवल हिंदू समाज में और अर्द संक्यक में ऐसा कुछ भी नहीं है और इस सर्थ की गोल बंदी के मादम दे राइन ने ते खित साथा जाए और इसी की चिंता में यूग एदनात कह रहे है ये अखली श्यादव के फॉर्मूली पर मत चले जाओ वो राहुल गांदी जिसकी जितनी भागिदारी उसकी उतनी इससेदारी इसके नारे देर उस पर मत चले जाओ तो क्या कहते है अधिकुर रह्मान साब ये विरूदी दिलों का एजिंडा इस देश में मुसल्मानों के लिए असुरक्षा का वतावर निर्मित कर दे रहा है या भाजबा को ये आपका सुरुवार मानते हैं ये हैं जो हमें चैन्से नहीं रहने दे रहे है तो टॉक्ट्टर ये उस विप्टी के तरफ से हो आ रहा है योगी आजित्यनाद जी चीफ मिनिस्टर हैं कॉसिटूशन पोजिशन पे हैं और आपको आजबातन दे चुके हैं हजारों पार के देश समभीदान से चलेगा और क्या कैसे हैं उसे मुसल्मानों की किताब का नाम लेके कैसे कि आपके शरीया शरीया से नहीं चलेगा अगर इस तरह ही यकीन है आपको कॉंसिटूशन के उपर तो आप ये पॉलिटिकल लग्स आप ये जो आपने जो प्वेस्टिंस किया है ना बहुत इंपोर्टेंट है लेकिन ये पॉलिटिकल कॉंटेक्श में मुसलमान कब तक पिछेगा मैं तो इंकार करना हूँ मैंने और कोई मुसलमान इस पास से इंकार नहीं करता है कि कॉंग्रेज्ड ने मुसलमानों को वोट बेंक की तरह इस्तेमाल किया तो भीजिव प्रश्वांदा मुसलमानों का इस्व लाकर किस तरह से इस्टेमाल करना चारी है भाई यह बहुत ब्राइट पॉलिटिक में मुस्रीन समाच क्या विनुद मंतर जी के से है यह भी हो गया यह बहुत बहुत पराशन बनता है न यह सवाल बनता है नो चिंदा मणी जी के बापाद लोटता हूं इधर आवान कर रहे हो बटोगे तो क्यों है चिंदा मणी जी फड़ा यह बता है कि देखिए हमारा जो मूल सिद्दान थे वो तो मानव एकता का है और हम तो हिंदू भी इसलिए क्योंकि यह यह लोग जो है अपने आपको बताते हैं हम तो विश्व मानव है हम हम हिंदू के एसा समाज है जो सब की धर्म की ज पीरे यह नर्क में जाएगी यह जलाए जाएंगे इनको मुसल्मान बनाना है बाइभूक और बाइक्रूक इनको मुसल्मान बनाना है नहीं बने तो परसान करना है एसा करना है थूख जियाद चलाना है लेंड जियाद चलाना है लव जियाद चलाना है डंगे करने तुसरी जातक बटोगे की बात है आप देखिए कि अमानुत्ता खाल अमान अमानत उल्ला खान वह सतर अजार वोटोस जीतता है और मनिस सिंग जिसने बताते हैं कि सिच्छा वेवस्ता अच्छी कर दी वह मुस्किल पांच जार से जीतते हैं अरे यह यह आप बताईए कि लोट की ताकत का यदे भी यह बात भी से और यह तस्दीक करें घृतिकर रह्मान के इसलाम समाब्स हो जाएगा जहां मुसल्मानों के आबादी मोहाँ लोगत अंतर खत è हो गया आप देखें पांगलादेश में चीफ जेश्टिस को भागना पड़ रहा है राष्ट पती को भागना पड़ रहा है सारी संस्टाइद वोष्ट हो गई और इराग देख लीजिए इरा देख लीजिए इरान तो चलिया भी थोड़ा बहुत जूरिस्टिक्स बचा है उनमें खुड़ा सा परसियन पन बचा है लेकिन बाकि जितने भी ओ देशे वहां लोकतंत्र खत्म हो गया तो लोकतंत्र इनका स्थांतर नहीं है लोकतंत्र तो एक शेटान की जो है वह सासन वी वश्था है क्योंकि ये लोग इनके अनुसार तो किवल खलीबा का सासन होना च देशआ आपके साथ है इस देश में इसलाम को प्रषिबंदित क्यों नहीं कर देते हैं जब इतना ही मुरा है सब कुछ तो आपके शासनकाल में इसलाम को सिखनberry क्यों है कब खतम करा रहे इसलाम को इस देश से देखे भारत इस तरह के उसमें कभी रहा नहीं अगर भारत में ये सब हम लोगों में ये बाव आ जाता तो ये तो बढ़ता ही नहीं खतम ही हो जाता आप तो देखे लिए समाज के लिए मुनश जाती के कल्याण के लिए समर्पित लोगों विश्वमान वह आपने अभी बताया गल्स चीज़ तो आपसे बड़ा होती नहीं है और आपने हमें ये समझाने की कोशिश के और हमारे दर्शकों को भी आप ये समझा रहे हो कि इस द क्यों नहीं करते हैं मासूम सा सवाल है इसका कोई तार्की गुत्तर की अपिक्षा हमारा दर्शक वर्ग कर रहा है थोड़ा चिंतामणे जी इस पर रोश्टी थे हैं ज्यादा कुछ नहीं तो चिंतामणे जी कहते हैं मैं जिस दिन देश का प्रधान मतरी बनूं को उस दि आत्मा कन्वेशन कर लीजिए उसके उसकी अप बहुत अच्छा है चलिया मैं अब यह बात वापस लेता हूं इसलाम कैसा है दूसरा दूसरा नहीं अभी तो आप यह वता हो इसलाम कैसा है अरे जो मेरा बहुत सिदा सितान दे के जो भी धार्मिक मानेता कटल को उची ठेर जो भी धार्मिक मानेता दूसरे लोगों के लिए खराब कल्पना करती वो कभी अच्छी नहीं हो सकती और अब देखिए कई पस्चिम देशों ने सिद्ध कर दिया और आप यह सिद्ध कर दिया और अब आप खुदी बता रहो कर दिया काई उरोपी देशों ने और मानसिक रोग है यह कोई धर्म नहीं है अरे तो फिर आगे चिंदामणी जी अभी वापस आता हूं अब आप खुदी बता रहो यह मांसिक रोग है तो मैंने यह पूछ लिया कि भाजबा के मजबूत शासन कालम है यह मांसिक रोग बना कि कैसे हुआ है अब चिंदामणी इसमें बता अब तरक नहीं दे रहे हो आप तो ऐसे ना थे ऐसे कैसे हो गए आप अरब यह तो निजामें मुस्तफा बोलने वाले यह तो इनका इन विनो जी इसमें कुछ कहना जाते हैं विनो जी से शायद कोई रोश्री में जी जी दूविदा में पड़ गए थोड़ा उनकी दूव सिंतामयनु से पहले दूर कने से पहले मैं अपने जो आतीको रह्मान जी पेट हुए है वह उन्नोंने एक बड़ा इंपोर्टन प्वोस्रन किया था मेरे से किया था वह चले अए आप सिंतामयन जी के पासने उनकी चिंताहा था यह आपने वारत लोक्षिंट्र है, लोक्रामी से सूर से चला आजकी बात नहीं है, अभी है, पिछलए पिछल ऐसे परसुमेस सम्मिधान वणा है, तो सम्मेदान के अधर पर चला लेकिन उससे पहले भी हमारा आज बिल्टी सम्मेदान था जो के रिलेसिट के नहीं था तो भी चला था जे तो अब देखे जो आपने आजशित लगाए मैं उनको बड़ा क्लियर का सब्दों में जवाब देता हूँ अब मैं जिहादी किसको बोलता हूँ जिहादी वो है जो कि इसलाम को इस्तापिक करने के लिए किसी भी हद तक गाने को तैयार है इसलामिक यूत हो या कोई आणने है उनको पैसे का और मजब का और अन्य पर्कार के लोव लालत देक करें जननत की सेहर कराएंगे आपको और बहतर हूरें दिल्वाएंगे आपको तराव की नदियों में डुबा देंगे और ये जो आपको परवार का हम-चुनता करेंगे मजब को आप अब एसे करोगे तो आपको रही कर देंगे आकरकर ये जो आतन कवादी सोच है न जी जो इसलाम के नाम पर चल लए है मैं आपको देखिए आप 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 जैसे विचारक को कम से कम आगे आना चाहिए ओपनली केना चाहिए मान करके और उसको अपनाने चले हुए हैं और जो भी गाजा पर बाजा बजा करके और फिलिस्तीन के लिए और हमास के लिए परन के आपको जिहादी करण क्या है कि देखे इसलाम को जिम्दारी के सर्क कह रहा हूँ इससलाम के मानने वाले सभी जिहादियों ये नहीं हो सकता लेकर हाँ मानने का हमका नसर जो है जिहाद के पिरोगलन को याए वो जिहादी है बइऴ और वह जिहादी है प्यों नहीं है अब मैं करता हूं धेखिए जब बात बटवारे की हो रही थी बागीदारी तो अतिको रहभान जी आज बागीदारी तो फारत में नहीं चलेगी, लोग तंत्रक रही कहता है कि सबको समान अदिकार होना चीहे। लेकिन अब जब बात समान अधिकार की आती है तो महला को अधिकार को इसलाम के नाम पर चीलना को चाते हैं बच्चों के अधिकार को इसलाम के नाम पर चीलना को चाते हैं जी आप मुझे बताइए कि जो कौमन सिविल कोर्ड की बात हो रही है उसमें रिलिजन बीच में कहा जी तो धर्म वो है जो धर्न करने होगा है उसका किसी पुछा पज़ देतें से कोई लगन अदर नहीं है आपने एक प्रश्न पूचाते है महांसुजी जो आप कहते हो कभी हिंदू कौन तो मैं इस पस्तारब करना वाता हूं कहना चाहता हूं कि हिंदू वो है जो इस भारत क संस्कृति उसके माननेता हूं उसके महापुरुष उसके परानेक परमपरा हैं उनके धर्म गरंत उनके जो विचार और उनके जो आदर्स हैं उनको फॉलो करता हूं वो प्रतेश बस्ती हिंदू है वो चाहें चर्च में जाए या कोई मंदर में जाए कोई गुर्द्वारे म जो हज के लिए जाते हो तो आपको हिंदी ही कहते हैं और आप देखें लोग कुछ लोग यह भी कंपरेजन करने लग आते हैं महांसु जी जब ही हम तो मक्का में तो आपकी मज़िद मंदर बंडा है और आप मारे मज़िदां को तोड़ रहे हैं और कुछ कोंगेस के गोगे जो है ना जी आप भारत में ग्रायुद छेड़ने की बात करते हैं मैं उनको कहना चाहता हूं भाया वो जो वाँ मंदर बंडा है ना वो आपके जैसे कट्टरपंती मुसल्मानों के बैसे नहीं बंडा और आपके जैसे मुसल्मान को तो वापको को पहर रखने की जमिन नह ना उसने और मैं कहना चाहता हूं आपके जैसे लोगों को दोयम दर्जे का नागरिक समझा जाता है क्यों कि आपने इसलाम की जो चबी बनाई है ना जी वो चबी बात करते हैं इसलाम को जो है वो ऐसे कट्टरपंती मुसल्मानों को भी यह समझना पड़ेगा कि ऐसे कट् लोगों बनसल जी ने हाला कि एक रूचक बात है चिंता मनी मालविये और विनोद जी दोनों एक ही संगठन्स के विचारिक के तौर पर पहचाने जाते हैं पर दोनों के विचारों में भी काफी बड़ा अंतर दिखाई देता है इस अंतर हास में आते को रह्मान साब की टि चोटी सी दो बाते रखना चाहूंगा आपके सामने और मैं दावे के साथ कहता हूँ पहले भी इनको पता चुका हूँ कि इसलाम आतंक और मुसल्मान इसको डिस्क्राइब करने के लिए आप बॉर्डर क्रॉस करें पगें आप इंडिन मुस्लिन के कॉंटेक्स में टेरिर इसको इंडिन कॉंटेक्स में ये डिस्क्राइब ही नहीं कर पाएंगे 75 साल हो गए आरांगे इंडिन मुस्लिम एकता सिंदाबाद के नारे कल तक के लगे थे यहाँ पार कल तक के लग रहे थे यह अचानक 2014 के अंदर इसको इसकी जड़े खोकली करने के लिए बिरोध बं इंडिन मुस्क्रिम्स को टेर्रिजम के साथ में ये चोड़ना ना दूंची नहीं मैं इनको दावे के साथ किराओ इसके लिए अलग से आप डिबेट रख लिए इसमामले के लिए अधिकरम साथ आप कियारों कि 2014 के बाद ऐसा होने लगा पर 1990 में जब कश्मीर से बड़ी संक्राम में कश्मीरी पंडितों को गाटी को छोड़ना पड़ा उसे में कौन सी हिंदू मुस्लिम एकता थी यह बटाला हाउस जो हुआ इसके संदर में अलग अलग जगों पर जो धमागे हुए जिस मुंबई में आप रहते हैं 1993 के वो धमागे आप भूले नहीं होंगे उनको भी इसी दृष्टी से देखा गया क्या आपको नहीं लगता है कि इस संदर में अगर संदे का वातावर यह आप मुझे पताईए क्या यह सिर्फ और सिर्फ इंडियन कॉंटेक्स में आप डिस्क्राइब करना चाहेंगे क्या इसका भी एक बॉर्डर पार का इंबेट नहीं क्या कश्मीर को आप बॉर्डर पार से नहीं चोड़ते हैं क्या पाकिस्तान अपना प्रॉक्सी बार मेरे ने चला रहा है ुसके लिए इंडियन मुस्लिम के से घिम उत्सार और इंडियन को गट्री को एक मेस्वाध करती है कि में जिन्मेदार मांते हैं और यह जो कहें आम उसको मानेंगे जो सहीतों के स्थान थे उनको अपमानित कोन कर रहा था आप क्या बात करते हैं यह आप इस देश को यह मत बताई कि भारत के मुसलमान जब अपनी सुविधा से नेतिका मत रखिये जब आपका पक्षाता बोले बहरत के मुसलमानों को अलग से देखो जब ऐसा कुछ होता आप बाते कर रहे हैं और उनके पक्ष में तो भाई आप एसा मत किजिए यह सा मुर्कमत समझे लोगों को सबको मालूम है सबको मालूम है यह चिंदामणजी की दलील है विनो जी को शातुशेक पढ़ने जा रहा है जी विनो जी अधिको रहमान सहाब सीधे आपकी और रुक किये दे आपकी टिक पड़ी मैं कहना चाहता हूँ जैसे कॉंग्रेस के साथ है ना कॉंग्रेस में जैपरकाजी है तो हिंदू मैं मानता हूं इनकी हिंदू निष्टा को यह जाते हैं जो जैसे अभी जनेव दारे हिंदू है वो रचांप के नेता भी हो गई लेकिन उनको वो मत तरह सो एकड जमीन के कबजा करने पर जो कितने सारे किसान वेखर हो गए हैं उबे और कितने सारे किसानों को रात और रात आपने उनकी जमीन चिन ली उस पर एक सब्द नहीं बोलेंगे आपके ताँ मैं यह कहना चाहता हूं जेकि अतिकुरहमान जी यह भारत के मुसलमानों मैं सारे मुसलमानों की बात नहीं कर रहा हूं भारत के कट्टरपंधी जिहादी मानसिक्ता के मुसलमानों की बात हो रही है और यहाँ पर एक नहीं है जी अनिए संजी में है जो उनको प्रोटेस्ट करती है और प्रोटेस्ट करती है मैं कहना चाहता हूं देखिए जमीन त अरिनात के बयान को एक प्रकार से ये कहा जा रहा है कि संग की बहुर, उसमें ये कहा गया है कि बटोगे तो कटोगे, तो क्या ये आवान इस देश के 20 करोडो मुसल्मानों के लिए है, कि मुसल्मान आपस बटे नहीं, अगर 20 करोडो मुसल्मान एक जुट रहेंगे, तो कि आपका हावान की उल्टा तो ना पड़ जाएगा हम लोग अगर हिंदू की बात करते हैं तो रास्ट्र की बात करते हैं मानप्ता की बात करते हैं विश्व बंदुत्य की बात करते हैं सर्वेशन तो निरामा की बात करते हैं हमासु जी मैं कहता हूँ का अगर बटोगे तो पटोगे का मतलब क्या है संपून भारत को उपर अपलीजबल होता है अगर अगर यह जो अतीको रह्मान जी कहते हैं कि नई विनोद बंसल मेरा भाई नहीं है भारत माता की जय नहीं बोलूगा तो निसन्दे मैं भी कहूंगा कि आप मेरे भाई नहीं है म दो मेरे साथ आपको बंदुत नहीं हो सकता गी सब्सक्राइब क है एक हो जो बात बतोगे तो बात अब बहत्यित को एक रहना है एक मुठी की तरह रहना है तब विकास के मार्ग में भी आगे बढ़ना है देश को आगे ले जाना है तो मार्म की बात पर पहुंचाया विरोध बंसल जी नहीं है अगर बात है तो वो बात है एक सो पैंतालिस करोड भारत वास्यों के एक जोट रहने है अगर एक सो पैंतालिस करोड भारत वासी एक जोट रहेंगे तो दुनिया की चुनोतियों कर सामना मजबूती से भी कर पाएंगे और अपने आपको आगे भी बढ़ा पाएंगे और देश अगर एक सो नौ बनाम बीस करोड बें बढ़ गया और आपस में ज गड़ गए तो कुल मिलाकर अफसर दुनिया के लिए रहेंगे भारत के लिए नहीं रहेंगे भारत में बैठे हुए लोग इस बात को समझ पाएं और लोगों के राजनेतिक हितों को ताक पर रख कर देश इतको प्रास्बिक्ता दे पाएं तभी देश का वविश्र सुने आप